नमस्कार, एक बार मेरा चैनल पर फिर से आप लोग को स्वागत है। आज एक नया recipe लेके आए हैं। देखिए, ये पानी में फूल फुलाने वाला है। ये पानी में फुलाता है, इसे हम bhet ke pool कहते हैं। इसमें से ये उजला उजला जो होता है इसको हम निकाल के रख लिए हैं। ये सब सब इसी में छोड़ दिए हैं। खाली उजला वाला के इसे बनाएंगे। इसका pakoda बनाने जा रहे हैं। देखिए, इसके लिए हम ये चावल के आटा लिए हैं, ये गेहूं का आटा लिए हैं, दोनों को मिला के बनाएंगे। ये जीरा गोलकी के पाउडर रखे हैं, ये हल्दी का पाउडर है, ये लाल मिर्चा का पाउडर है, ये धनिया का पाउडर है, सब डालेंगे। इसमें नमक है, नमक तो स्वाद के अनुसार डालेंगे। देखिए, अब इसमें हम पहले गेहूं के आटा डालते हैं दो चम्मच। इसके बाद दो चम्मच ये चावल के आटा भी डाल देते हैं। इससे थोड़ा बढ़िया बनता है, कुरकुरे जैसा। इसमें अब हल्दी पाउडर डाल देते हैं, ये जीरा गोलकी का पाउडर है वो डाल देते हैं। इसमें धनिया पाउडर भी डाल देते हैं। इसमें ये मिर्चा पाउडर है, और जो जैसा तीखा खाइएगा उस तरह से डालिएगा। मेरे यहाँ तो सब कम खाता है, इसे हम कम डाले हैं मिर्चा। नमक डाल रहे हैं, नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा, जो जैसा खाइएगा उस तरह से। अब सबको मिला के हम इसे सान लेते हैं। देखिए, इस तरह हम इसे मिलाते हैं। इसमें देखिए, इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल रहे हैं। देखते हैं जैसे आप पड़ेगा उस हिसाब से थोड़ा थोड़ा डाल के इसे हम मिला लेते हैं। देखिए, इस तरह हम इसको सान लिए हैं। अब सान के इसको हम दो मिनट ला रख देते हैं और अब कढ़ाई गरम करते हैं, तब तक फिर इसे बनाएंगे। देखिए, अब हम चूल्हा सुलगा देते हैं। अब इसको हम इसका कढ़ाई गरम होने के लिए धर देते हैं। अब थोड़ा कढ़ाई गरम हो जाएगा तब इसमें तेल डालेंगे। देखिए, अब दो मिनट हो गया है, हम इसे उघाड़ रहे हैं। अब ये देखिए कितना बढ़िया हो गया है। अब मेरा कढ़ाई भी गर्म हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा तेल डालते हैं। थोड़ा तेल में हम बनाएंगे।
देखिए इस तरह करके हम इसको डालेंगे, सबको इसी तरह हम डाल के इसे हम पका लेंगे। ये पाँच मिनट में पक के तैयार हो जाएगा। देखिए ये बहुत जल्दी पक जाएगा, कम खर्चा में पक जाता है। ये तो गांव में मिल जाता है, तालाब उलाव में ये रहता है। तो ये फूल अभी ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, थोड़ा टेस्टी लगता है, इसलिए इसको हम आज पकौड़ा बना रहे हैं। सबको मन हो गया कि नाश्ता में पकौड़ा बनना चाहिए। देखिए अब हम इसको हम उलट के देख रहे हैं एक तरह से। देखिए इस तरह का हो गया, एक तरफ पक गया है। इसी तरह से सारा को हम उलट लेते हैं। देखिए इसी तरह से हम सारा को उलट देंगे। देखिए अब मेरा पकौड़ा बिल्कुल तैयार हो गया इस तरह। देखिए इस तरह के ये तैयार हो गया। अब हम ये सारा को निकाल देते हैं। देखिए अभी प्लेट में सारा हम निकाल देते हैं इस तरह से। अब आप लोग को जरूर ये पसंद आ रहा होगा। पानी के फूल का पकौड़ा बनाए हैं, इसे bhet ke pool भी बोलते हैं। अब आप लोग को जरूर पसंद आ रहा होगा। इसको चाय के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए। और मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा तो ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा।